जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आप सभी को नए वर्ष 2022 की हार्दिक शुभकामनाएँ। माता रानी आपकी हर इच्छा पूरी करे, इस वर्ष आपको वो हर चीज मिले जिसकी आप कामना करते हैं। तो दोस्तों 2022 बस शुरू ही होने वाला है और नए वर्ष को लेके जैसे कि ग्रहों की स्थिति बहुत मायने रखती है और मन में भी ये होता है कि इस वर्ष हमारे लिए क्या, कौन सा ग्रह क्या देने वाला है। तो मैं आपको बता दूँ कि इस वर्ष 2022 जैसे ही शुरू होगा तो पहले दिन से ही शनि का प्रभाव तीन राशियों पर बहुत ही शुभ होने वाला है और शनि के इस प्रभाव से ये तीन राशियाँ ज़बरदस्त फ़ायदे में रहने वाली हैं। तो कौन सी वो तीन राशियाँ हैं, उन राशियों के बारे में जानेंगे और शनि क्या प्रभाव देंगे, शनि कैसे योग बना रहे हैं, शनि कितने लाभ देंगे, ये भी हम जानेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो इस वर्ष के पहले दिन से ही तीन राशियों पर शनि का असर दिखना शुरू हो जाएगा और शनि का जो प्रवेश होगा इन तीन राशि के लोगों के लिए बहुत अच्छा साबित होगा। शनि के साथ मन से नौकरी में तरक्की मिलने के अवसर बनेंगे। देखिए, इस वर्ष 2022 में 29 अप्रैल को शनि का राशि परिवर्तन होने वाला है, जो काफ़ी मायने रखता है। ढाई वर्ष में शनि का राशि परिवर्तन होता है। तो 29 अप्रैल मकर राशि से निकलकर कुंभ राशि में शनि का प्रवेश होगा और शनि के इस परिवर्तन से कुछ राशियों पर तो शनि की ढैया समाप्त हो जाएगी और कुछ राशियों पर शनि की ढैया शुरू हो जाएगी। ऐसे में शनिदेव की अगर किसी पर उल्टी नज़र पड़ जाए तो ये बड़ी मुसीबत की बात हो जाती है। लेकिन अगर ऐसे में शनि की शुभ दृष्टि, शनि का अच्छा प्रभाव हो जाए तो गरीब से गरीब व्यक्ति भी संपत्ति का मालिक हो जाता है। और उनतीस अप्रैल से तो ये बहुत ही स्थितियाँ जो हैं अनुकूल होने वाली हैं। तो अब जानते हैं उन तीन राशियों के बारे में जिनकी हम बात कर रहे हैं। तो पहली राशि जो कि है मेष राशि। मेष राशि की बात कर रहे हैं तो देखिए, मेष राशि के लोगों के लिए इस वर्ष की शुरुआत बहुत ही शुभ होने वाली है। और हम यहाँ शनि की बात करें तो मेष राशि के लोगों के लिए शनि का आगमन बहुत ही शुभ होगा और शनि की कृपा से वर्ष की शुरुआत ही आपके लिए बहुत उत्तम होगी। आपका जीवन खुशियों से भर जाएगा। ऐसे में अगर आप किसी प्रशासनिक सेवा से जुड़े हैं या आप लॉ फॉर्म में काम कर रहे हैं तो ये वर्ष आपके लिए बहुत अच्छा साबित होगा, जिसकी वजह से आपके घर में पैसों की कोई कमी नहीं रहेगी। जिन कार्यों के लिए आपने 2021 में मेहनत की है और रिज़ल्ट नहीं मिल पाया है, अब इस वर्ष आपको अपनी इच्छा के अनुसार अपने उस काम में रिज़ल्ट मिलेंगे।
आपको नौकरी में बेहतर अवसर प्राप्त होंगे। आप कोई भी कार्य कर रहे हैं तो उसमें सफलता मिलनी तय है और आपको आने वाले समय में उच्च अधिकारियों से तारीफ भी सुनने को मिलेगी। इतना उत्तम ये समय रहेगा। ऐसे में अगर आप एक व्यापारी हैं तो आपके लिए ये वर्ष शनि की दृष्टि से, शनि की कृपा से बहुत ही अच्छा साबित होगा। क्योंकि देखिए, शनि आपके एक तो दसवें भाव में होंगे और ग्यारहवें भाव में होंगे। इन्हीं दो भावों में पूरे वर्ष भर गोचर करेंगे। अब दोनों ही चीजों में एक आपके कर्म को दिखाता है, एक आपके लाभ को दिखाता है। तो धन लाभ के मिलने के अवसर तो बन ही रहे हैं कर्म के आधार पर। मेहनती हैं आप, मेहनत करते हैं, मेहनती का, मेहनत का जो पूर्ण फल है वो इस वर्ष आपको निश्चित रूप से देखने को मिलेगा और ये वर्ष बहुत ही उत्तम वर्ष रहेगा शनि की दृष्टि से। और देखिए, अगर शनि की हम बात कर ही रहे हैं तो शनि साथ है तो सब कुछ आपके लिए संभव है। शनि साथ है तो सब कुछ संभव है। अब दूसरी राशि की बात करते हैं। दूसरी राशि है वृषभ राशि। ये शुक्र की राशि है, लेकिन अगर हम बात कर रहे हैं शनि की 2022 की, तो ये जो वर्ष है उनके लिए बहुत बेहतरीन साबित होगा। एक तो शनि की अच्छी कृपा बनी रहेगी आपके ऊपर, और देखिए ये भी आप मान सकते हैं कि जब शनिदेव का कुंभ राशि में आगमन होगा 29 अप्रैल को, जैसे ही कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे तो वृषभ राशि के जातकों के आर्थिक हालात सुधरने शुरू हो जाएँगे। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपका तो कोई कार्य ही नहीं बनता, तब आप अप्रैल माह से आपके सभी कार्य को बनता हुआ देखेंगे। ऐसे में नौ, अच्छी नौकरी के अवसर प्राप्त होंगे। नौकरी के लिए अप्लाई किया है तो वहाँ से गुड न्यूज मिलेगी। अगर आप एक व्यापारी हैं तो आपको बहुत अधिक धन लाभ कमाने के अवसर मिलेंगे। ऐसे में जो लोग नौकरी के लिए भटक रहे हैं उनकी कहीं ना कहीं नौकरी जरूर लगेगी, पैसे का आगमन जरूर होगा। तो ये बहुत उत्तम योग है आर्थिक स्थिति को ठीक करने के लिए, आर्थिक स्थिति को स्ट्रांग करने के लिए। साथ में रुके हुए कामों के लिए भी ये शनि बहुत अच्छे हैं आपके लिए। रुके हुए काम भी आपके पूरे होंगे। अगर आप जमीन, मकान, वाहन इस तरह की चीजों में इन्वेस्टमेंट के बारे में सोच रहे हैं, लेने की सोच रहे हैं तो बहुत अच्छा है। और अगर वाहन लेना है तो वाहन लेना बहुत उत्तम साबित होगा आपके लिए। शनि के आगमन से आपके जीवन में खुशियाँ आने वाली हैं। इतना उत्तम ये समय आपके लिए रहेगा। अब बात करते हैं तीसरी राशि की। अब तीसरी राशि है धनु राशि। धनु राशि गुरु की राशि है और इस पूरे वर्ष भर शनि आपके द्वितीय और तृतीय भाव में गोचर करेंगे। तो शनि का प्रभाव धनु राशि के व्यक्तियों के, जातकों के, महिलाओं के ऊपर बहुत उत्तम रहेगा, जिसकी वजह से इनकी आय में सुधार संभव है। इनके रुके हुए काम भी पूरे होने के पूरे योग है।
अगर आप कुछ करने की सोच रहे हैं, कुछ नया काम शुरू करना चाहते हैं, कुछ अपने कामकाज को बढ़ाने की सोच रहे हैं, तो उसमें बुलंदियाँ हासिल कर पाएँगे इस वर्ष में। देखिए, शनि को आपको समझना ज़्यादा ज़रूरी होता है कि शनि क्या है। शनि है कर्म फलदाता। तो यहाँ इस चीज़ को मान के चलिए कि शनि जब भी लाभ देंगे, काम के हिसाब से ज़रूर देंगे। कभी कभी शनि ऐसे भी लाभ दे देते हैं आपके जो अच्छे कर्म होते हैं उनके आधार पर भी। बाकी धन लाभ के अवसर बहुत अच्छे प्राप्त होंगे। अगर आप प्रॉपर्टी में निवेश करते हैं तब आपके लिए अच्छे अवसर मिल सकते हैं, प्रॉपर्टी से अच्छे लाभ के योग बन सकते हैं, जिसकी वजह से आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा। अगर आप नौकरी की तलाश कर रहे हैं काफी दिनों से, तो इस नए वर्ष की शुरुआत से ही आपको अच्छी खबरें मिलनी शुरू होंगी, नए नए अवसर मिलने शुरू होंगे। और अगर आप अविवाहित हैं, महिला हैं चाहे पुरुष हैं, तो शादी नहीं हो रही है, तो आपको शुभ समाचार भी मिलने के अवसर बन रहे हैं। शनि के प्रभाव से इस वर्ष आपके कष्ट दूर होंगे। और 29 अप्रैल को जब शनि का राशि परिवर्तन होगा कुंभ राशि में, यानी आपके तृतीय भाव में, तब आपको अपनी एनर्जी के हिसाब से काम में जबरदस्त लाभ होगा, धन लाभ के प्रबल अवसर आपको मिलेंगे। तो ये एक ऐसा टाइम पीरियड अपने लिए कह सकते हैं जहाँ शनि आपके लिए बहुत उत्तम है। और जब शनि उत्तम है तब आपके लिए बहुत अच्छी स्थितियाँ बन सकती हैं। बस अपने काम पर आपको ध्यान देना होगा। जितना काम, जितना शुभ कर्म करेंगे, सत्कर्म करेंगे, उतना अच्छा लाभ मिलेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।